Welcome to the Medbros. आज आप लोगों के क्वेश्चंस के आंसर्स का सेशन है। तो हिरा ने कुछ क्वेश्चंस तैयार किए हुए हैं जो आप लोगों के कमेंट्स से लिए हैं। हिरा पूछेगी and I will try to answer.
पहला क्वेश्चन है, मोशन सिकनेस की क्या वजह होती है?
जब आप सफ़र कर रहे होते हैं तो उस वक्त आपको चक्कर क्यों आते हैं या उल्टी क्यों आती है? तो उसकी वजह ये होती है कि आपको जब आप अपनी आंखों से देख रहे होते हैं तो सफ़र के दौरान हालांकि आप बैठे हुए हैं, एक जगह पे रुके हुए हैं, गाड़ी के अंदर बैठे हुए हैं आप, लेकिन आपकी आंखें जो देख रही होती हैं वो अलग मैसेज जा रहा होता है। आंखों के ज़रिए मैसेज जा रहा होता है आपके दिमाग तक कि आप हरकत कर रहे हैं, लेकिन आपके कानों से देखें, जो कान का अंदर वाला हिस्सा होता है उसको इनर ईयर कहते हैं, उसमें सेमी सर्कुलर कैनाल्स होती हैं जिसके अंदर पानी होता है, फ्लूइड होता है। वो फ्लूइड जब हरकत करता है तो उस उसके ज़रिए दिमाग तक मैसेज जाता है कि सर आपका हरकत कर रहा है। अब सफ़र के दौरान आपकी आंखें जब देख रही होती हैं कि आप हरकत कर रहे हैं, लेकिन आपके कानों का फ्लूइड उस तरह से, वो पानी उस तरह से हरकत नहीं कर रहा होता, इस वजह से मिक्स सिग्नल जाते हैं दिमाग को और दिमाग कंफ्यूज हो जाता है कि बंदा चल रहा है, बैठा हुआ है, कर क्या रहा है। उसकी वजह से आपको चक्कर आना शुरू हो जाते हैं और उल्टी होना शुरू हो जाती है।
हम्म, आंखें पफी क्यों हो जाती हैं?
आईज़ की पफीनेस, ये यहाँ पे आई बैग्स क्यों बन जाते हैं, इसकी बहुत सारी वजूहात हैं। देखें यहाँ पे क्योंकि जिल्द बहुत पतली होती है और इसके नीचे खून की नालियाँ होती हैं, छोटी छोटी कैपिलरीज होती हैं। अब जब भी आपके जिस्म में पानी थोड़ा ज़्यादा होगा तो यहाँ पे पफीनेस हो जाएगी, यहाँ पे वो पानी जमा होना शुरू हो जाएगा। अब ये कैसे होगा?
हम्म।
जब भी आप कार्बोहाइड्रेट्स ज़्यादा खाते हैं, चावल आपने अक्सर नोट किया होगा, चावल जब आप ज़्यादा खाते हैं तो चावल खाने के बाद रात को आप चावल खा के सोएं, सुबह आपकी आंखें यहाँ पे फूली हुई होती हैं, ऐसा ही है।
हाँ, ये ये मेरे साथ भी होता है ऐसे।
हाँ, या नमक वाली कोई चीज़ खाएं, नमक ज़्यादा इस्तेमाल करें, फास्ट फूड ज़्यादा खाएं, सुबह जब आप उठेंगे तो आपकी आंखें ज़्यादा पफी हुई होंगी। तो इसका मतलब यह है कि पानी आपके जिस्म के अंदर ज़्यादा है, वो जो रात को आपने जो कुछ खाया है उसके अंदर ऐसी कैपेसिटी थी कि वो पानी को जज़ब कर रहा था, तो पानी ज़्यादा हो गया आपके जिस्म में, इस वजह से यहाँ पे भी पानी जमा हो गया,
हम्म। तो वो खुद ही ठीक हो जाता है फिर बाद में।
वो खुद ब खुद ठीक हो जाता है। हाँ, अगर कुछ कंडीशंस होती हैं जैसे किसी का हार्ट फेल हो जाए, हार्ट ठीक तरह, दिल ठीक तरह से पंप नहीं कर रहा, तो उस कंडीशन में भी यही होता है।
हम्म।
उसमें भी फ्लूइड जिस्म में ज़्यादा हो जाता है तो वो टांगों के अंदर जमा होना शुरू हो जाता है, टांगें देखा स्वेल हो जाती हैं उनकी, फूल जाती हैं। इसी तरह उनके यहाँ पे भी आपको पानी नज़र आता है, अक्सर पेट में भी पानी पड़ जाता है।
हम्म।
तो दिल अगर ठीक तरह से काम ना कर रहा हो, गुर्दे अगर ठीक तरह से काम ना कर रहे हो, इवन जिगर अगर ठीक तरह से काम ना कर रहा हो, तो पानी जमा होना शुरू हो जाता है। लेकिन नॉर्मली अगर किसी को कोई और मसला नहीं है तो ये सिर्फ खाना जो आपका है उस पर डिपेंडेंट होता है। खाना आप ज़्यादा खाओगे तो उसकी वजह से हो जाएगा। बाज़ औक़ात अगर आपको एलर्जी हो जाए तो उसकी वजह से भी सोजिश हो जाती है, तो यहाँ पे भी पानी थोड़ा बहुत जमा होना शुरू हो जाता है। इसका इलाज एज सच मतलब ये खुद ब खुद ठीक हो जाता है, लेकिन अगर आपको लग रहा है इसी तरह अगर आपके यहाँ पे वो आंखों में हल्के भी हो गए, कुछ तो जेनेटिक्स होते हैं, मतलब ख़ानदान में उनके अम्मी अब्बू में बहन भाइयों में ऑलरेडी होते हैं, तो इसलिए उनको भी यहाँ पे हल्के मौजूद होते हैं।
हम्म।
अदरवाइज़ सिंपल आप आइस पैक लेके, मतलब कोई ठंडा बर्फ़ का कोई टुकड़ा लेके उसको कपड़े में लपेट के यहाँ पे थोड़ा हल्का हल्का रखेंगे तो उससे भी ये कम हो जाता है।
अच्छा को, कोई ऐसा टेस्ट है जिससे ये हम पता लगवा सके कि हमारी बॉडी के अंदर कौन से विटामिन्स की डेफिशिएंसी है?
विटामिन की कमी है या नहीं है, देखें अगर आपको कोई अलामत नहीं है, आप बिल्कुल ठीक ठाक काम कर रहे हैं, इसका मतलब ये है कि वेरी लाइकली आपके जिस्म में किसी भी विटामिन की कमी नहीं है। क्योंकि जब भी आपको कमी होगी, किसी भी चीज़ की कमी होगी या ज़्यादती होगी तो आप में अलामात आएंगी। कुदरत ने इंसान का जिस्म ऐसा खूबसूरत बनाया हुआ है कि जब भी कोई थोड़ी बहुत कमी या ज़्यादती होती है आपके जिस्म में तो आपके जिस्म में अलामात आना शुरू हो जाती हैं। ये दर्द क्या होता है? देखें, दर्द जब आप किसी किसी चीज़ से, फॉर एग्ज़ाम्पल यहाँ पे कोई सुई चुभी है मुझे, तो फ़ौरन मुझे पता चल जाता है, चाहे मैं देखूँ या ना देखूँ, मुझे पता चल जाता है यहाँ पे सुई चुभी है, क्योंकि दर्द होता है।
हम्म।
अब अगर वो दर्द ना हो तो क्या होगा? देखें, सुई अंदर ही रहेगी, उसकी वजह से इन्फेक्शन हो जाएगा, टिश्यू डैमेज होगा, मुझे बहुत ज़्यादा नुकसान हो सकता है। तो ये जितनी भी अलामात होती हैं, चाहे वो दर्द हो, बुखार हो, या जि, जितनी भी ये पसीना आना हो, ये सारी की सारी अलामात बेसिकली आपको बता रही होती हैं, इंडिकेशन दे रही होती हैं कि कोई ना कोई मसला चल रहा है। तो अगर आप में किसी विटामिन की कमी होगी, आपको अलामात आएंगी। जैसे जो बी ट्वेल्व होता है, उसकी कमी की वजह से अक्सर लोगों को हाथों और पाँव में सुइयाँ चुभना शुरू हो जाती हैं, ठीक तरह से महसूस नहीं होता, हाथों और पाँव बहुत गर्म हो जाते हैं, जलन होना शुरू हो जाती है, तो वो बी ट्वेल्व की डेफिशिएंसी होती है। और भी वैसे इसकी कॉजेज़ होती हैं।
जैसे वो नेल्स टूटना टूटना शुरू हो जाते हैं पोस्टपार्टम पीरियड में अक्सर लड़कियों के, तो भी विटामिन्स की कमी से होता है।
हम्म बिल्कुल, आयरन की कमी और भी उसकी भी बहुत सारी वजूहात होती हैं।
हाँ, बहुत बहुत सारी वजूहात होती है। अच्छा, नेक्स्ट है कि बहुत सारे शादीशुदा लोग शादी के कुछ दिनों के बाद मोटे क्यों हो जाते हैं?
<laughs> हाँ, ये एक मिथ मिथ भी नहीं मैं इसको कहूँगा, वाकई में ऐसा देखने में भी आता है कि शादी के बाद बहुत सारे लोग, स्पेशली मर्द हजरात, मोटे हो जाते हैं। उसकी बहुत सारी वजूहात है, लेकिन जो नंबर वन रीज़न है वो ये कि उनके खाने के अंदर बहुत बड़ी तब्दीली आती है।
हम्म।
जब कोई एक बंदा शादी उसकी होती है तो दावतें और वो सारा कुछ, मेरा ख्याल है महीना एक सिलसिला चलता रहता है, और फिर उसके बाद नई नई शादी हुई होती है, बेगम का दिल कर रहा होता है मैं प्रॉपर सेवा करूं, खाना शाना बना के, नहीं नहीं आप बैठे रहे मैं बना के लेके आती हूँ। तो वो सारे जो वो पूरा जो चेंज आता है उसकी वजह से एक खुशी का वो इन्वायरमेंट होता है, तो उसकी वजह से उनका मैस गेन होना शुरू हो जाता है, वज़न उनका थोड़ा सा बढ़ जाता है।
हम्म। जी। आप भी बहुत मोटे हो गए थे, याद है आपको?
और हाँ, तो वो उसमें भी देखें कितना बड़ा ड्रेस्टिक चेंज आया था।
हाँ, बिल्कुल।
मैं यहाँ पे अच्छा खासा काम कर रहा था, कोई मेरा ख्याल है दस हज़ार कदम चलता था रोज़ाना, और घर जाके बिल्कुल कोई काम नहीं, खाना और पाकिस्तानी खाना था, तो उसकी वजह से वो एक चेंज आया था। ठीक है, तो बिल्कुल ये चेंज एक नेचुरल होता है। इसके अलावा एक आप एंटिसिपेट भी कर रहे होते हैं, मतलब आप सोच रहे होते हैं अच्छा इसकी शादी हुई है, इसने अब मोटा होना है, और आपको ऐसे आपके दिमाग में लग रहा होता है कि ये बंदा मोटा हो गया। हो सकता है उसका वज़न वैसे बड़ा ना हो, लेकिन आपको लग रहा होता है कि शायद वो मोटा हो गया।
Make a video on DVT after the surgery.
DVT deep vein thrombosis को कहते हैं। ये जो टांगें होती हैं मोस्टली वहाँ पे खून की नालियाँ होती हैं, वेन्स होती हैं, वहाँ पे खून के लोथड़े बन जाते हैं और वो जम जाते हैं वहाँ पे, उसकी वजह से खून की सप्लाई वहाँ पे डैमेज हो जाती है। इसकी अलामात क्या होती हैं? दर्द होना शुरू हो जाता है बहुत ज़्यादा, रेडनेस हो जाती है, टांग सुर्ख हो जाती है, स्वेल हो जाती है, फूल जाती है और वहाँ पे टेम्परेचर भी उसका ज़्यादा हो जाता है।
हम्म दर्द भी करती है।
ये कुछ अलामात होती हैं। होता क्यों है? अगर आप हरकत नहीं कर रहे, मतलब पहले आप चलते फिरते थे लेकिन एकदम से आपकी मोबिलिटी कम हो गई, आपने चलना फिरना छोड़ दिया है, सर्जरी हो या आप गिर गए हैं या वैसे आप फॉर एग्जांपल किसी को फालिज हो गया या इस तरह का कोई भी मसला हुआ है, उसका चलना फिरना कम हो गया, उसकी वजह से हो सकता है।
सर्जरी की वजह से।
कुछ दवाइयाँ होती हैं जिसकी वजह से ये हो सकता है। फिर उसके बाद अगर किसी को खुदा न खास्ता कैंसर वगैरह का मसला है तो उन लोगों में भी रिस्क बढ़ जाता है। तो डीवीटी के रिस्क फैक्टर्स होते हैं। प्रॉब्लम ये होती है जब डीवीटी होती है तो वो जो खून का लोथड़ा टांग के अंदर बना है, खून की नाली के अंदर, वो वहाँ से हरकत करके ऊपर दिल में आ सकता है और उसके बाद आपके किसी और जगह पे जा सकता है, स्पेशली फेफड़ों के अंदर जा सकता है।
हम्म
तो इसलिए इसका इलाज जो है वो बड़ा ज़रूरी होता है। एंटी कोएगुलेंट्स दिए जाते हैं, मतलब ऐसे ऐसी गोलियां दी जाती हैं या इंजेक्शन दिए जाते हैं जो उस खून के लोथड़े को कम कर देते हैं और आपके खून को थोड़ा पतला कर देते हैं ताकि वो जमे ना।
इसीलिए सर्जरी जो कि मेजर सर्जरीज होती हैं उनके बाद जो है इंजेक्शन्स दिए जाते हैं, कुछ दस पंद्रह दिन तक एंटीकोएगुलेंट्स के इंजेक्शन्स दिए जाते हैं ताकि वो लोथड़ा खून का ना बने।
हम्म पाकिस्तान में तो आई थिंक इतनी कॉमन प्रैक्टिस नहीं है, पाकिस्तान में इतना ज़्यादा नहीं दिया जाता।
I am not sure.
सर्जरी के बाद आपने, मेरा ख्याल है, मैंने तो हाउस जॉब में नहीं देखा आपने कि पाकिस्तान में मरीज़ों को डीवीटी की प्रोफाइलैक्सिस दी जाए।
Hmm इवन यहाँ पे नॉर्मल डिलीवरी के बाद भी दिए जाते हैं इंजेक्शन्स, क्योंकि आपकी मोबिलिटी कम हो जाती है, आप चलते फिरते कम है तो यहाँ पे चांसेस ज़्यादा होते हैं।
हम्म हम्म
नेक्स्ट है what are the symptoms of high blood pressure?
High blood pressure की कोई अलामत नहीं होती, ब्लड प्रेशर ज़्यादा होने की कोई अलामत नहीं होती, इसीलिए इसको साइलेंट किलर कहा जाता है, खामोश कातिल, क्योंकि अलामत ही नहीं आती। कुछ वेग सी मुबहम सी अलामात होती हैं, जैसे किसी का सर दर्द कर रहा है, कमज़ोरी महसूस हो रही है, चक्कर आ रहे हैं, ये बाज़ औक़ात हो सकती हैं, लेकिन ज़्यादातर इसकी कोई अलामत होती कोई नहीं है। इसलिए ज़रूरी होता है कि अगर आप में कोई रिस्क फैक्टर है, आप आप में motapa है, आपकी फैमिली हिस्ट्री है, आपके पेरेंट्स में या बहन भाइयों में किसी को मसला ब्लड प्रेशर का, या आपकी खुराक ऐसी है जैसे फास्ट फूड बहुत ज़्यादा खाते हैं, नमक का इस्तेमाल ज़्यादा करते हैं, वर्जिश आप बिल्कुल भी नहीं करते, तो ये सारी चीज़ें अगर आप में हैं या इनमें से कोई चीज़ें हैं आप में, तो आपको अपना ब्लड प्रेशर एक आध दफ़ा ज़रूर चेक करवा लेना चाहिए ताकि आप, आपको आइडिया हो जाए कि आपका ब्लड प्रेशर ज़्यादा तो नहीं है।
हम्म
आज के लिए इतना ही काफ़ी है। इंशाल्लाह फिर एक सेशन रखेंगे, आपके क्वेश्चंस के आंसर ज़रूर करेंगे।
हम्म
कमेंट्स के अंदर इंटरेस्टिंग क्वेश्चन ज़रूर पूछा करें। हाँ, अपनी अपनी सेहत से रिलेटेड क्वेश्चंस ना किया करें, पर्सनल जो क्वेश्चंस होते हैं हम अवॉइड करते हैं, ऐसे क्वेश्चंस के आंसर्स नहीं करते क्योंकि हम ऑनलाइन कंसल्टेशन प्रोवाइड नहीं करते। ये वीडियोस सिर्फ एजुकेशनल वीडियोस हैं, आपको तालीम देना, एजुकेट करना है medical प्रॉब्लम से रिलेटेड, लेकिन ये कोई medical advice नहीं है।
हम्म।
आपको अपने डॉक्टर के पास ही जाना चाहिए अगर आपको कोई मसला हो तो।